Hi guys, welcome back to my YouTube channel Technical Tips For ITI Candidate. Today's topic is time and work. पहले हम इसका डिटेल्स प्रोसेस देख लेंगे कुछ वीडियो में, और उसके बाद जब हो जाएगा तब हम शॉर्ट ट्रिक वाला वीडियो डालेंगे। ओके, आप लोग जो हमारा पिछला वीडियो देखा है उन लोगों को मालूम है कि ये आईटीआई का workshop calculation and science subject का मैथमेटिक पोर्शन हो रहा है, ठीक है। तो ये वाला सब्जेक्ट का मैथमेटिक पोर्शन जो है इसका एक चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन। आज हम करने वाला है टाइम एंड वर्क। ओके, तो ये एक सीरीज बेस्ड क्लास रहेगा, मतलब आज जितना हमारा क्वेश्चन होगा उसके बाद हम कल से शुरू करेंगे, ठीक है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो एकदम लास्ट तक देखिए और रेगुलरली देखिए, तो आप लोगों को समझने में आसानी होगा। तो चलो फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए आज का पहला क्वेश्चन स्क्रीन में आ गया है। क्या कहा गया है? To complete a work A takes 50% more time than B. If together they takes 18 days to complete the work, how much time shall B take to do it? तो क्या कहा गया है, एक काम करने के लिए ए, ए एक पर्सन है जो बी के 50% ज़्यादा टाइम लेता है। बी जितना टाइम लेता है उससे 50% ज़्यादा ए टाइम लेता है। दोनों अगर एक साथ वो काम को 18 दिन में कंप्लीट कर सकते हैं तो बी अकेला उस काम को कितने दिन में कंप्लीट करेंगे। ओके, तो देखिए इसका आंसर करने के लिए हम मान लेते हैं कि बी एक्स पार्ट वर्क करते हैं एक दिन में। ओके, तो A can do X part work कितना आएगा, वो एक दिन का 50% ज़्यादा हो जाएगा, तो 1 प्लस 1 इंटू फिफ्टी परसेंट कर दिया हमने। तो अभी 1 इंटू फिफ्टी परसेंट इसका कैलकुलेशन करने में कितना आ जाएगा, वन बाई टू। तो 1 प्लस वन बाई टू इसका हम कैलकुलेशन करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री बाई टू डेज। तो ए एक्स पार्ट काम करेंगे थ्री बाई टू डेज में। ओके, तो देखिए अभी क्या हो गया, हम उल्टा कर कर कह रहे हैं कि A do in three by two days equal to X part work. तो ए एक दिन में कितना करेगा, एक दिन में कम करेगा तो वो डिवाइड हो जाएगा, x by three by two आ गया। इसका कैलकुलेशन करने से कितना क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा देखिए two x by three part work. तो ए एक दिन में two x by three part work कर रहा है। ओके, तो अभी देखिए क्या आ रहा है, A and B together do in one day equal to B एक दिन में एक्स पार्ट कर रहा था और ए एक दिन में two x by three part कर रहा था। तो ये दोनों को हम जोड़ देते हैं, x plus two x by three. इसका हम एलसीएम करेंगे तो हमारा आ जाएगा नीचे थ्री। थ्री से हम एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स प्लस इधर आ जाएगा टू एक्स। तो इसे हम कैलकुलेशन करने से क्या आ जाएगा, five x by three part.
तो अभी देखिए इसे हम उल्टा कर कर कह रहे हैं कि A and B together do five x by three part work in one day. तो एक दिन, सॉरी, एक पार्ट वर्क कितना दिन में करेगा, तो एक पार्ट जब करना है तो वो उल्टा आ जाएगा one by five x by three days. तो इसे कैलकुलेशन करने में कितना आ जाएगा, three by five x days. तो देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या आ गया, three by five x equal to eighteen. तो अभी इसे हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे तो आ जाएगा हमारा five into eighteen equal to ninety x equal to three. तो एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये नाइन्टी वाला पार्ट को राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर देते हैं तो ये डिवाइड हो जाएगा, थ्री बाई नाइन्टी आ जाएगा। कैलकुलेशन करने में आ जाएगा x equal to one by thirty. तो देखिए हमने पहले एज्यूम कर लिया था कि बी एक दिन में एक्स पार्ट वर्क कर रहा है, तो एक्स का वैल्यू हमारा आ गया वन बाई थर्टी। तो हमने क्या कह सकते हैं कि B do one by thirty part work in one days. तो एक पार्ट, एक पार्ट मतलब पूरा काम कितने दिन में करेंगे, one by one by thirty आ जाएगा। तो इसे कैलकुलेशन करने में हमारा थर्टी डेज आंसर आ गया है। ओके, तो देखिए ये वाला मैथ करने में हमारा टाइम लग रहा है, ठीक है, दो मिनट से ज़्यादा टाइम लग रहा है एक मैथ करने में। तो मैं प्रॉमिस करता हूँ कि आप लोग पहले डिटेल्स सीख लीजिए और इसके बाद ये, ये सभी मैथ को हम थर्टी सेकेंड में करने वाला ट्रिक आप लोगों को सिखा देंगे। ओके, बहुत आसान तरीका हो ज-, हो जाएगा, लेकिन पहले डिटेल्स में सीख लीजिए, क्यों-, क्योंकि डिटेल्स पता ना होने से आप शॉर्ट ट्रिक कैसे समझ, समझ में आएगा, है ना। तो पहले डिटेल्स सीख लीजिए। ओके, तो चलिए स्क्रीन में देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। A does twenty percent less work than B. If A can complete a piece of work in seven and half hours then B can do it in how many hours. तो देखिए क्या कहा गया है, ए बी से बीस परसेंट कम काम कर रहा है। If A can complete a piece of work मतलब कि ए एक काम साढ़े सात घंटा में कंप्लीट कर सकता है, तो बी कितने टाइम पे वो कंप्लीट करेगा। तो देखिए इसका आंसर बहुत ही सिंपल है, अगर आप लोग समझ जाए बहुत ही सिंपल है। ध्यान से देखिए क्या कहा गया है कि ए ट्वेंटी परसेंट कम काम कर रहा है बी से, तो बी ए से बीस परसेंट ज़्यादा काम करेगा, तो बी ज़्यादा काम करेगा तो क्या उसका टाइम कम लगेगा। तो कितना टाइम कम लगेगा, ए का जितना टाइम लग रहा है उससे बीस परसेंट कम लगेगा। तो ए का कितना टाइम लग रहा है देखिए सेवन एंड हाफ आवर्स, तो इसका बीस परसेंट कितना आते हैं ये हम पहले देख लेते हैं। ओके, देखिए seven and one half hours निकालेंगे तो सेवन एंड वन हाफ इसे हम कैलकुलेशन करेंगे तो आ जाएगा fifteen by two multiplied by बीस परसेंट, यानी कि कितना है ट्वेंटी बाई हंड्रेड। इसे कैलकुलेशन करने में कितना आ जाएगा three by two hours. Okay.
तो ए का जितना टाइम लग रहा था उससे three by two hours B के लिए कम हो जाएगा। तो seven and one half hour से हम थ्री बाई टू को डिडक्शन कर देंगे तो हमारा रिजल्ट आ जाएगा। तो देख लीजिए इधर हम कैलकुलेशन कर रहे हैं। तो देखिए इधर क्या आ रहा है, seven and one half minus three by two. तो इसका कैलकुलेशन करने से क्या आ जाएगा, fifteen by two minus three by two. LCM करेंगे तो एलसीएम आ जाएगा दो और ऊपर आ जाएगा fifteen minus three equal to twelve by two hours. इसे कैलकुलेशन करने से आ जाएगा सिक्स आवर्स। तो B will complete the work in six hours. Okay, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन में आ गया है। Kamal can do a work in fifteen days, Bimal is fifty percent more efficient than Kamal. The number of days Bimal will take to do the same piece of work. तो देखिए इधर Kamal do in fifteen days equal to one part work. तो बिमल कितना करेगा पंद्रह दिन में, उससे फिफ्टी परसेंट ज़्यादा एफिशिएंट है, मतलब फिफ्टी परसेंट ज़्यादा काम करेगा। तो one plus one into fifty percent equal to कितना आ गया, वन प्लस वन का फिफ्टी परसेंट कितना आ जाएगा, वन बाई टू। तो इसे हम कैलकुलेशन करेंगे, हमारा एलसीएम आ जाएगा दो और ऊपर आ जाएगा दो प्लस वन। तो इसे कैलकुलेशन करने से क्या आ जाएगा, three by two part work. तो Bimal do in fifteen days equal to three by two part work. तो देखिए इसे हम उल्टा कर कर कहेंगे, Bimal do three by two part work equal to fifteen days. तो Bimal do one part work, one part मतलब क्या, पूरा काम, पूरा काम हमारा वन पार्ट होता है। तो वन पार्ट वर्क कितने दिन में करेगा, तो वो डिवाइड हो जाएगा fifteen by three by two days. इसे कैलकुलेशन करने से क्या आ जाएगा, ये जो डिवाइड है फिफ्टीन के बाद इसे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो नीचे वाला पोर्शन उल्टा हो जाएगा, टू बाई थ्री आ जाएगा। तो अभी देखिए इसका कैलकुलेशन करेंगे तो थ्री से फिफ्टीन जो है वो कट जाएगा और ऊपर हमारा पाँच आ जाएगा। तो five into two equal to ten days हमारा आंसर आ जाएगा। ओके, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन में आ गया है। Do a work in four days, B can do it in five days and C can do it in ten days. A, B and C together can do the work in how many days. तो देखिए हम टोटल वर्क जितना है पकड़ लेते हैं। ओके, तो A do in four days equal to one part work, A do in one days equal to one by four part work, same as B do in five days equal to one part work, B do in one days equal to one by five part work. Same as हम सी का निकाल लेंगे, C do in ten days equal to one part work, C do in one day equal to one by ten part work. तो देखिए A B and C together do in one day, तो क्या आ जाएगा, हम ये तीनों पार्ट को जोड़ देंगे, one by four plus one by five plus one by ten. इसका एलसीएम निकाल लेंगे, एलसीएम बीस आ जाएगा, तो ऊपर कितना आ जाएगा, फोर से हम एलसीएम जो है बीस उसे डिवाइड करेंगे तो फाइव, 5 से डिवाइड करेंगे एलसीएम को तो 4, और 10 से एलसीएम जो 20 है उसे डिवाइड करेंगे तो 2 आ जाएगा। इसे कैलकुलेशन करने से आ जाएगा eleven by twenty part work. देखिए इसे हम उल्टा कर कर कहेंगे A B and C together do in eleven by twenty part work equal to one day. One part work do equal to कितना आ जाएगा, one by eleven by twenty days. इसका कैलकुलेशन करने में क्या आ जाएगा, ट्वेंटी बाई इलेवन डेज। इसे कैलकुलेशन करने में क्या आ जाएगा, one and nine by eleven days में वो कंप्लीट करेगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा आंसर है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करना, और हमारा channel Technical Tips For ITI Candidate इसे सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इसी चैनल में हम हर रोज़ आईटीआई के सिलेबस के अनुसार वीडियो अपलोड करते रहते हैं। ओके, थैंक यू गाइज।